तो गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं हम इन नन्हे नन्हे पौधे यानी कि chrysanthemum. ये गुलदाउदी की ही वैरायटी है, आप इसे गुलदाउदी नहीं कह सकते। इसके जो फ्लावर हैं वो कुछ अलग टाइप के आते हैं, बट लेकिन वैरायटी जो है वो ये शायद इंडिका की वैरायटी। तो गाइज़ यहाँ पे हमने कोकोपीट लिया हुआ है और इसे हम चार इंच के डिस्पोजल ग्लास में ट्रांसप्लांट करने वाले हैं। हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डिस्पोजल ग्लास ही क्यों है। तो आप किसी चार इंच का गमला या पोट भी ले सकते हैं। आ, जितना छोटा प्लांट होगा उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको पोट साइज को हमेशा रखना है। तो ये हो गया पहला पॉइंट जो कि आपको ध्यान में रखना है कि जितना छोटा पौधा होता है उसके अकॉर्डिंग आपको पोट साइज़ लेना है इस फ्लावर के मामले में। अगर आप इसे डायरेक्ट किसी बड़े प्लांट या बड़े पोट में अगर ट्रांसप्लांट करते हैं तो हो सकता है कि पौधे पानी के कारण गल जाए, यानी कि ओवर वाटरिंग के कारण पौधे ख़राब हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कोकोपीट लिया है और कोकोपीट इसलिए लिया है क्योंकि मिट्टी में मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा, तो इसी वजह से हमने कोकोपीट लिया है। और ये जो है काफ़ी नन्हा पौधा है, अभी फ़िलहाल हमने इसकी स्प्रिंकल सीडलिंग की थी जिसके कारण हमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। तो हम हैं जो देख सकते हैं, मैं धीरे धीरे इसे क्या करूँगा, एक एक करके सारे पौधों को निकालूंगा। और कोकोपीट में है तो थोड़ी दिक्कत नहीं होती है, देखिए आप बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और इस तरह से हम इसे पहले सबसे पहले लगा लेते हैं। ये तो बात हो गई ट्रांसप्लांटेशन की। तो गाइज़ ये जो पौधा है ये सीजनल फ्लावर है, जैसे कि आप विंटर में लगा सकते हैं। जून के बाद आप कभी भी इसे बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं और जब टेम्परेचर 25 डिग्री से नीचे आना स्टार्ट हो जाए तब इसे ग्रो कर सकते हैं। पॉइंट नंबर टू, आप जब इसे पानी देंगे तो कौन सा पानी देंगे? लोग नॉर्मली नॉर्मल पानी का यूज़ करते हैं, तो मैं सजेस्ट करूंगा दोस्त कि हल्का सा उसमें कहीं ना कहीं फंगिसाइड का यूज ज़रूर करें। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे हमने कुछ दिन पहले ट्रांसप्लांट किया था और सारे के सारे जो पौधे हैं बिल्कुल अच्छे से ट्रांसप्लांट हो चुके हैं और बड़े भी हो चुके हैं। ये सात दिनों के बाद का अपडेट मैं आपको दे रहा हूँ और हमने आपको बताया था कि जो पानी आप फर्स्ट टाइम देंगे वो कहीं ना कहीं फंगिसाइड होना चाहिए। तो गाइज अब तक के सफ़र में हमने इसमें एन पी के नाइनटीन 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 का स्प्रे किया है और seaweed का प्रयोग किया है और एक बार मस्टर्ड केक लिक्विड fertilizer का। पॉइंट नंबर फोर, तो गाइज ये जो पौधे हैं देख सकते हैं ग्लास में जो थे उसे हमने ट्रांसप्लांट कर दिया है छः इंच के पोट में और ये पौधा शायद मुरझा रहा है, मुझे नहीं लगता कि ये अब बचने वाला है। तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप जब भी सीडलिंग करें तो थोड़ा एक्स्ट्रा करें जिससे कि आपको उतनी क्वांटिटी में प्लांट मिले जितना कि आप चाहते हैं। तो ये तो हो गई बात कि हमने इसे ट्रांसप्लांट कर दिया और जैसा पौधा है वैसा पोट।
पॉइंट नंबर फाइव, अब क्या कर सकते हैं आप, इसकी पिंचिंग करें, जैसा कि मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। पिंचिंग करने से क्या होगा कि ये पौधा डायरेक्ट लंबा नहीं होगा और जो है इसकी ब्रांचेस निकलेगी और काफ़ी अच्छा होगा। आप किस तरह का प्लांट रखना चाहते हैं वैसे उस अकॉर्डिंग आप इसकी पिंचिंग करें और कितनी हाइट रखना चाहते हैं। तो पिंचिंग करने का ये फ़ायदा होता है कि अलग-अलग ब्रांचेस निकलते हैं, पौधे घने होते हैं और अच्छा भी रहता है। पॉइंट नंबर सिक्स, तो गाइज यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने ये जो मस्टर्ड केक का लिक्विड fertilizer मैं आज यूज करने वाला हूँ। कम से कम 20 दिनों में एक बार तो आपको इसे ज़रूर देना है। इसका जो रिजल्ट है ना वो अमेजिंग है, मैं आपको बता नहीं सकता, वीडियो में आगे बताऊँगा। और अभी तो मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने 100 ग्राम लिया था और इसे रात भर भिगो कर रखा था। आप चाहे तो 48 घंटों के अंदर यूज कर ले, अच्छा रहेगा, और उससे ज़्यादा ज़्यादा नहीं रखना है, नहीं तो बड़ी अजीब सी स्मेल आती है इसकी। तो ये बनकर पूरा तैयार हो चुका है एकदम। हमने इसे 10 लीटर में बनाया है और प्रति, पर प्लांट के हिसाब से आप कम से कम 150 से 200 एम एल जो है वो दे सकते हैं। जैसे कि आप पौधा देख रहे हैं, पौधे की कंडीशन क्या है, करीबन करीबन हमारे पास यहाँ पे 20 गमले हैं अभी और कुछ अलग-अलग वैरायटी है हमारे पास, मैं इसका नाम भूल गया। और हमारे पास कैनेडुला है और वही गुलदाउदी है और ये पता नहीं साल्विया या क्या बोलते हैं इसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे कंडीशन में फ़िलहाल है और इसे हम अभी डाल रहे हैं। एक बात का और ध्यान रखना है, इसे तभी देना है जब आपकी मिट्टी सूखी हो, तो ज़बरदस्त काम करता है। तो गाइज़ ये वीडियो ठीक mustard cake liquid fertilizer use करने के 10 दिनों के बाद का है और हमने तब पिंचिंग करी थी और उसके बाद देख सकते हैं इसकी जो ब्रांचेस हैं काफ़ी अच्छा निकला हुआ है और काफ़ी घना भी है और ओवरऑल किसी प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अभी तक तो कोई भी कीट पतंगे, किसी प्रकार का कीड़ा मकोड़ा, किसी कोई भी डाइजेस्ट वगैरह डिसीज नहीं आया, इसमें फंगस वगैरह नहीं लगे हैं, तो यहाँ तक ठीक है। तो गाइस यहाँ पे हमें तीसरी बार ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ा और चलो मैंने सोचा एक बार मैं आपको दिखा दूँ कि हम ट्रांसप्लांट कैसे करते हैं। तो गाइस जो फ्लावर है वो फरवरी में ही उसमें आएगा, तो हमने सोचा क्यों ना इसे बड़े पोट में डाल दिया जाए। तो यहाँ पे जो है हमने ये जो काउडन कंपोस्ट है उसे चाल करके डाला हुआ है और ये बिना चाला हुआ है, यानी कि हम एक भाग जो है वो काउडन कंपोस्ट लेंगे और एक भाग जो है हमने वर्मी कंपोस्ट यूज़ किया है। और इसी के अकॉर्डिंग हम 70% के अप्रोक्स, 60% के अप्रोक्स हमने यहाँ पे मिट्टी लिया है जो कि बिल्कुल सूखी हुई है और बहुत ही अच्छे से चाली हुई है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो गाइज़ ये हो चुका है और बिल्कुल मिक्स, और हमने यहाँ पे जो है एक गमले का ये मिट्टी बना रखा है, तो हम आपको दिखाते हैं। तो ये जो है देखिए पौधा कितना बड़ा हो चुका है और यहाँ पे हमने मेंशन डेट भी मेंशन किया हुआ है कि हमने क्या इसमें लगाया था इसे। तो हम इसे सबसे पहले निकाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसकी जो जड़ें हैं वो किस तरह से जकड़ चुकी है। ये छः इंच के पोट में और कुछ इस प्रकार से हो चुका है। और ये देखिए क्या हाल हो चुका है बेचारे का। ओह चलो कोई बात ना, इसे हम बड़े गमले में अब ट्रांसप्लांट करने वाले हैं तो बेचारे को थोड़ी सी राहत आएगी। तो चलिए तो गाइज़ यहाँ पे हम बस नीचे थोड़ा सा बस वही ड्रेनेज होल को पैक करना है और हमने पैक कर दिया। तो अब क्या है, ये देखिए अब बात आती है पानी देने की, तो मैं पानी नहीं दूंगा, ये जो हमारे उस्ताद हैं वही से पानी देंगे। तो चलो पानी देने दिया जाए इसे। उसके बाद दोस्तों कुछ दिनों के बाद का अपडेट है, सारे जो प्लांट हमने जो ट्रांसप्लांट किए थे वो सक्सेसफुली हो चुके हैं। और वही मेथड होता है, सिंपल सा मेथड होता है पौधे ट्रांसप्लांट करने के, ज़रा सा कोई दिक्कत परेशानी हमें नहीं आई है अब तक। हमने बस, आप चाहो तो 10 दिनों में इसमें नीम तेल का प्रयोग कर सकते हो स्प्रे के रूप में, तो इससे क्या होगा, कीट फंगस वगैरह कुछ भी नहीं आएगा, किसी प्रकार का कोई डिसीज़ तो अभी तक लगा नहीं है, तो मैं आपको बताऊंगा नहीं उसके बारे में। खैर बस इंतज़ार है इसकी फ्लावरिंग की, और किसी ने हमें बताया कि इसकी जो फ्लावरिंग है वो फरवरी तक ही आएगी, तो हम इंतज़ार करेंगे फरवरी तक का कि क्या सच में फरवरी में इसकी जो फ्लावरिंग है वो होगी या नहीं, नहीं तो मैं इसके छोटे-छोटे टुकड़े ज़रूर करूँगा। तो गाइज फाइनली आज जो है वो है 2 फरवरी और हम आपको बताने वाले हैं कि गाइज बहुत खुश हूँ। ये देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसके जो बल्ब है वो नज़र आ रहे हैं कि इसमें सच में फ्लावरिंग अब फरवरी में भी होने वाली है। तो गाइज़ बहुत ही आ, सारे जो हैं वो बल्ब इसी तरह से, और हमने इसकी पिंचिंग करी थी और कुछ हमने सपोर्ट भी डाला है, जैसा कि ये देखिए मैंने बम्बू जो है वो बम्बू स्टिक होता है उसे हमने सपोर्ट में डाला हुआ है यहाँ पे, और काफ़ी अच्छे से हमने इसे पैक कर दिया है। काफ़ी बिल्कुल ही देखने में मोर पंख की तरह लग रहा है, वो मोर पंख का जो पौधा होता है, अगर फ्लावरिंग नहीं भी आएगी ना तो शानदार लग रहा है देखने में, बिल्कुल ही ग्रीन ग्रीन सा है और काफ़ी अच्छा है। और हमें अब अंदाज़ा भी हो चुका है कि इसमें फ्लावरिंग भी अब होगी, और अगली अपडेट हम जब आपको बताएंगे देंगे तो उस समय फ्लावरिंग के बल्ब निकले होंगे। तो गाइज आज है 12 फरवरी और देख सकते हैं इसमें जो फ्लावर बड्स है वो बनने स्टार्ट हो चुके हैं, और अब हम डायरेक्ट मिलते हैं जब इसमें फ्लावरिंग हो जाएगी। तो फाइनली दोस्त मैं इसी सूट के लिए इंतज़ार कर रहा था और मैं देखना चाहता था कि इसके फ्लावर्स कुछ कैसे हैं, और मैं इंतज़ार नहीं कर सकता, ये जो फ्लावर हैं वो भी आएंगे और तब और भी बहुत ही बहुत ही अच्छा लगेगा। तो गाइज़ ये देख सकते हैं, मैं और इधर दिखा देता हूँ कि एक और फ्लावर है जो इसमें आ चुका है और हमने बस एक ही सूट के लिए रखा था। ये देखिए मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ। वैसे तो मुझे वाइट कलर बहुत पसंद है और येलो कलर की जो कंबाइन है काफ़ी बहुत ही अमेजिंग है गाइज। तो कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।